भगवान को किसी ने देखा नहीं है फिर फोटो कैसे बन जाते हैं वाह क्या सवाल है बच्चे कतालिया हो नहीं चेलिया असलाम आलेकुम दर्शुक एक जुन हिंदू बाच्चा छेले जोखुन हिंदू पंडिद अनिरुध आचारिया महराज के जिग्यस कर लो जे भगवान के इस्षोर के प्रोभु के कियो तो कुनो दिन देखे निदू ताहले तार पेंटिंग करा तार छोबी तोरी करा तार आकरित दावा की भावे सम्भा भलो तकुन तीनी क्यू उत्तोर दिये छिलान से वी वीडियो टी आमरा आज केर वीडियो ते देखबो संगे संगे एकी प्रोष्णो डॉक्टर जाकिर नाइक के करे छिलान एक जोन हिंदू साधरोन मानुस जीगेस करे छिलान जे धोर्मियो द्रिष्टिकोने इस सोरेर बा प्रोभूर बा स्रिष्टि करतार भगवानेर पेंटिंग करा बाज आकरित दावा बा छोबी निर्म करा आदो ठीक ना की भूल तो डॉक्टर जाकिर नाइक एई प्रोष्णर उत्तोर इतिनी की आंसार को रिछेलान की उत्तोर देचलान से वीडियो टाउमरा देखबो तो मैं आपनागा जानी राखी जे इसलामिक द्रिष्टिकोने अल्लाहोर कुनो रूप कुनो प्रुति मुर्ति कुनो छोबी कुनो पेंटिंग नही मनुस जानेना जे अल्लाह रभढ प्रुल अलामिन देखते क्यामुस तो जोखुं फंदु पुन्दित के जिघ्च करा लो तंहुन सीनी की उत्तोर दिलें एरपथ जख्टों जक्तवान रकुलान तुरोफ ना मुलुक तुरो पर भगवान केंसे हैं थाख मन जाते हैं वह तो जी तरह ठाकुर जी ऑन्हीं सब लिगा हुआ है उसके बाद सब सुन सुन के ठाकुर जी का वैसे हुलिया बना या पैसा बन किया गया पुरु जी आपके गोधी में बैठना जाता हूं मैं हाँ हाँ आजाना वोकों के दिमाग में जो गलत फेहमिंग वो भी इंशालला दूर हो जाएंगी और आपके साथ जो गलत फेहमिंग वो भी इंशालला दूर हो जाएंगी तुरान में लिखा है कि उसके जैसा कोई ही नहीं है यही चीज बाइबल में लिखा है बहां के जैसा मुमकिन ही नहीं कोई भी चीज आसमान में हो धर्ती पे हो जमीन पे हो वो ही लिखा है वेद में नातस्र पतीमा अस्ती उस भगवान का कोई अक्स नहीं कोई पेंटिंग नहीं कोई फोटोग्राफ नहीं कोई मूर्ती नहीं तो ये लिखा है धार्मिक किताबों में लेकिन धर्म के मानने वाले अपने आसानी के लिए तब्दील कर रहे हैं मिसाल के तौर पे मिसाल के तौर पे आप सब्सक्राइब बिजनसमैन है आप एक कमपनी के मालिक है आप एक अपना पुराना उसूल किस तरीके से कमपनी चलना चाहिए उसूल से चलते आ रही है आपके कोई नहीं मैनेजर आते हैं को बदल देते, आपके उसूल के खिलाफ काम करते, बोलते क्या, ये और भेतर होगा, इस से मुनाफ़ा जादा होगा, आपके उसूल है कुछ, आपके उसूल होगे का मैं इमानदारी से काम करूँ, आपके मैनेजर के उसूल होगे, इमानदारी को छोड़ो पैसे जादा कमान रिश्वद देने हराम है तो इस तरीके से आल्ला ताना ने बुनियादी बातें कह चुकिते इस तरीके से उस एश्वर की अorgादथ करना अभी इंसान अपनी गलत फेम्यों में आल्ला ताला खुदा इश्वर की बात छोड़ के खुद के तरीके से अबादत करने लगते है और हम क्या कर रहें उस अजीम खुदा को गाली देते है हम कहते हैं कि खुदा ने बेटा जाना अस्तख्फुल्लाई हम खुदा को उस मूर्ती में ले आते हैं जब लिखा हुआ है स्वेता सेतर उपनिशद में जजुर्वेद में नाचत से पती मास्ती उस इश्वर की प्रतीमा नहीं है हम मूर्ती बनाते हैं मिसाल के तोर पे अगर अगर मैं किसी को मदद करता हूँ और अगर वो शख्स मुझे जानता नहीं जाकिर कैसा दिखता है मिसाल के तोर पे श्रीलंगा में मैं एक स्टूडेंट को मदद करता हूँ रोज दसाजार रुपिय मेचता हूँ उसको पताने जाकिर के साथ क्या करता है वो कौकरोज बनाता है कौकरोज और रोज सुबा को बलता है जाकिर शुक्रिया जब मुझे पता चलेगा उसने मुझे कोकरोज बनाया क्या मुझे खुशी होंगी बले वो मुझे कुछ खाली दिल में कहता हूँ जाकिर शुक्रिया काफी है शुक्रिया नहीं भी कहता हूँ चल जाता था लिकिन मुझे कोकरोज बनाया इनसान से कोकरोज बनाया मुझे फरक पढ़े ना पढ़े वो तो बेवकूफ बन रहे ना कैसा बेवकूफ इंसाने मुझे बने फरक ना पढ़ा मैं देया लू जान देना मुझे कौकरुज मैं क्या फरक पढ़ा मैं बुलूँ क्या बेवकूफ इंसाने क्या बेवकुफ इंसाने के कौक्रोच के सामने जुक रहा है तो इसी तरीके से खुदा ने हर मजभी किताब में दिखाया हुआ है किस तरीके से उसकी अबादत करे किस तरीके से उसकी बात माने हम आते हैं और अपने तरीके से सोचने लगते है Energy is God कहा ने लिखे ला Energy is God आपने बिलकुल आपके सवाल का जवाब खुद आपने दिया आपने एक मिसाल दी कि हिंदू लोग कहते हैं नमस्ते नमस्ते का लफ़ किदर से आता है आपको शाथ पताएंगा नमस्ते आता है इदम नममे से इदम नममे मतलब मैं आपके सामने जुकता हूँ मैं आपकी इदम नममे आप कहना चाहते मैं आपके अंदर इश्वर के इदम करता हूँ मिसाल के तोर पे वो आदमी चोर है वो गलत काम कर रहा है बलातकार कर रहा है आप उसको इश्वर बोलेंगे आप इश्वर को इतना गठिया समजगे वो बलतकार करने वाले इंसान को भूते, एब इश्वर है इस से भाई चारगी बड़े गी नए गठे गी वो बलतकार करने वाले को, वो चोर को, औकू को मैं इश्वर मान रहा हूं, उसके सामने जुक रहा हूं अल्ला को क्यों काली दे रहे, इश्वर को क्यों काली दे रहे, खुदा को क्यों काली दे रहे इसलाम में, इसलाम की भी आपने मिसाल दी, इसलाम में हम कहते असलामु अलैकुम, अल्ला ताला से फर्माते, इस इंसान पे सलामती दे चाहे वो अच्छा इंसान है तो भी सलामती देने की बात अच्छी है चाहे वो चोर या डाकू हो मैं बोलुगा अस्सलामु आलेकूम मैं कह रहा हूँ या अल्ला या रब या खुदा या इशुवर या बगवान इस डाकू पे रहमत फरमा कुछ बुरी बात है ना मैं अल्ला को गाली दे रहा हूँ उसके लिए दुआ दे रहा हूँ कि तु गलत काम छोड़ और सही रास्ते प्या अगर मैं उसको खुदा मानूगा तो खुश हो जाएगा वहार चुरी करेंगा वहार बलातकार करेंगा कोई भी धर्म ही नहीं सिखाता ये धर्म के मानने वाले अपने खुद की एजास करते है इसे कहते हैं इनोवेशन बिदात जिस तरीके से ने खुदा ने सिखाया है कि उसकी इबादत करें उसी तरीके से हमें करना चाहिए तबदिली लाएंगे हम समझ रहे है कि भाई चारा बढ़ेगा भाई चारा नहीं बढ़ेगा भाई चारा घटेगा लेकिन अगर मैं आपसे कहूँँगा अउतार सिंग अस्सलामु अलेकुम मैं अल्ला से दुआ करता हूँ कि आप पे सलामती हो आप पे अमन हो आप मुझे बोलो इससे भाई चारा ज्यादा बढ़ेंगा या कहने से भाई मैं आपको इश्वर मानता हूँ और फिर आपकी बात में मानू में फिर अगर आप मुझे बोलेंगे चलो भाई शराप पिने चलो चलो भाई लड़की के साथ रात गुजारेंगे तुम्हें क्या बोलेंगे मेरे बगवान मुझे बुला रहा है तो ये कहना अस्सलामु आलेकुम मतलब मैं अल्ला से दुआ करता हूँ कि ये इंसान के ओपर सलामती हो अच्छा इंसान पे भी सलामती कहना अच्छी बाते बुरा इंसान बेबी सलमाटी के नची बाते